Hi guys, good afternoon to all. एक बार फिर से आप सबका स्वागत है wifistudy चैनल पे, which is a part of Unacademy. Very good afternoon to all. Good afternoon, good afternoon. Alright, चलिए तो करते हैं अपने क्लास की शुरुआत। एंड ये जो पर्टिकुलर सीरीज आपकी चल रही है ये है GK की सीरीज, तो इसी को हम आगे कंटिन्यू करेंगे। बस एक बार इसे session लाइव हो जाए तो कमेंट बॉक्स के अंदर पिन करके बता दीजिएगा कि yes ma'am it's live. Okay, शुक्रिया। चलें तो शुरुआत करेंगे यहाँ पे, लेकिन क्लास को शुरू करने से पहले एक बार इसे क्लास का जो लिंक है उसको बाकी ग्रुप्स पे ऐड करते हुए जब जहाँ जहाँ पे आप एडेड होते हो just do share it once, ठीक है। एक बार इसे शेयर जरूर से कर दीजिएगा। Alright, very good afternoon. किसका नाम बदल रहा है भाई? हम तो कह रहे हैं देखो नाम आप बदला करो ना, तो नाम कैसे रखा करो, A one, A two, A three, इस तरीके से नाम रखा करो। इससे क्या होता है ना, एक ही नाम होता है और वहां पे कोड नेम भी क्रिएट हो जाता है, one two three four five six इस तरीके से, है ना। चलिए, आयुषी, चित्रेश, असित, Nimit, Ranjan, Bhargavi, Deepraj, very good afternoon to all. देखिए सबसे पहली चीज आपको यहाँ पर ये बता दें कि अनअकैडमी पे आपके अभी तक स्पेशल क्लासेस में दो स्पेशल क्लासेस हो रहे थे, जो कि फ्रॉम टुमारो कल से आपका एक ही स्पेशल क्लास रहा करेगा। रीजन, कुछ बच्चों को टाइम लिमिट के साथ में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, तो फ्रॉम मंडे आपका एक ही स्पेशल क्लास रहा करेगा, that is ten fifteen A M, जो आपका चल रहा है क्या, प्रीवियस ईयर पेपर। शाम को ये जो चार बजे का क्लास आपका होता है, जो कि क्रैश कोर्स है, ये क्लास आपका अनअकैडमी पे ही होता था, बट फ्रॉम मंडे ये क्लास आपके लिए यूट्यूब पे रहेगा। फ्रॉम मंडे ये क्लास आपके लिए यूट्यूब पे रहेगा और इसके अंदर मंडे से जो टॉपिक स्टार्ट होने जा रहा है वो आपका हिस्ट्री होगा। कौन सा है? हिस्ट्री होगा, ठीक है। समय वही है, सिर्फ ऐप की जगह पे ये क्लास आपका यूट्यूब पे आ गया है, बाकी इसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं है। It will be as it is. Okay, Kuno national park जा रहे हो? अरे मुझे थोड़ी देर पहले गणेश ने एक वीडियो शेयर किया है, उसके अंदर अपना जो चीता है ना वो आके बैठ गया कुनो नेशनल पार्क के अंदर। क्लास के बाद में उसका वीडियो जो है वो मैं आपको शेयर करूंगी टेलीग्राम पे। ओके, चलिए तो शुरुआत करते हैं। I hope कि सभी लोग तैयार हैं, ऑल गुड टू गो। नमस्ते Gulshan, Priyanshu, Shubham, Lovleen, okay, Sandhya, very good afternoon to all. चलिए अच्छा शुरुआत करेंगे। और हाँ, जो भी बच्चे ऐसे हैं जो current affairs के क्लास में नहीं आ रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं कि रेगुलर सुबह सात बजे आपका current affairs का क्लास होता है और कल कल सुबह सवा दस बजे, कल सुबह सवा दस नहीं सवा आठ बजे, सॉरी सवा आठ बजे, कल संडे की बात हो रही है यहाँ पे, संडे की बात हो रही है यहाँ पर, यूट्यूब पे ही, यूट्यूब पे ही जनवरी, फेब, मार्च और अप्रैल इतने टाइम का जो current affairs है उसका रिवीजन आपका रहेगा और ये कवर करेगा आपके स्टेनो के एग्जाम को, सीजीएल के एग्जाम को, पीटी के एग्जाम को और आपके दिल्ली के एग्जाम को। इन चारों को कवर करेगा कल आपका ये वाला क्लास और सुबह सात बजे आपका वीकली एमसीक्यू जो रहता है वो वैसे ही होगा। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं। पहला सवाल आपके सामने, बताएं। सवाल में कहा जा रहा है बंदरदारा डैम जो है वो कौन से स्टेट के अंदर लोकेटेड है? बताएं ये जो डैम है ये कौन से स्टेट के अंदर लोकेटेड है? उसको देखो कह रहा है। अच्छा टॉपिक बता दें, okay I will share the topic, आज शाम तक बता देंगे टॉपिक। चलिए इसका करेक्ट आंसर क्या है? महाराष्ट्र के अंदर आपको ये डैम देखने को मिलेगा। अगर आपसे पूछा जाए कि इस डैम का क्या कोई और नाम भी है, जी हाँ, इस डैम को हम विल्सन डैम के नाम से भी जानते हैं। कौन सी नदी के ऊपर ये बना हुआ है? तो ये बना हुआ है प्रवारा नदी के ऊपर। अगर इसकी लोकेशन पूछी जाए कि महाराष्ट्र में कहाँ पर लोकेटेड है तो ये आपको कहाँ मिलेगा? अहमदनगर के अंदर आपको इसकी लोकेशन मिलेगी। ये वही वाली जगह है जहां पे डीआरडीओ ने अभी कुछ समय पहले अपना एक टेस्ट भी कंडक्ट किया था। चलिए अगले सवाल पे आइए, बताएं सारनाथ म्यूजियम इंडिया में कहाँ पर है? सारनाथ म्यूजियम इंडिया में कहाँ पर है? अच्छा अच्छा ठीक है, बताएं सारनाथ म्यूजियम जो है ये इंडिया में आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यूपी के अंदर आपको इसकी लोकेशन मिलेगी। सारनाथ नाम की जो जगह है आप सभी लोग जानते हैं कि ये बुद्धिज्म के साथ में जुड़ा हुआ नाम है और जब हम वाराणसी की बात करेंगे यानी कि जब हम बनारस बोलते हैं तो वाराणसी से थोड़ी दूरी पर आपको सारनाथ नाम की जो जगह है वो देखने को मिलेगी। ठीक है, तो ये ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। कहाँ पे आपको मिलेगा? Sarnath. Archaeological survey of India, archaeological survey of India और म्यूजियम से आपके दिमाग में दो चीजें आनी चाहिए। कल और परसों दोनों दिन मैंने आपको सुबह सात बजे current affairs के अंदर एक न्यूज पढ़ाई थी। वो न्यूज थी लोथल के बारे में, जो क्या बनाया जाएगा, मैरीटाइम म्यूजियम बनाया जाएगा। और दूसरा मैंने यहाँ से आपको पढ़ाया था कि पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा जो म्यूजियम बनाया जाएगा, हिस्टोरिक म्यूजियम होगा, वो कहाँ बनेगा? राखीगढ़ी हरियाणा के अंदर उसको बनाया जाएगा। तो दोनों नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल बताएं, Gaborone is a capital of, Gaborone is a capital of. Again I am telling guys कि आपका जनवरी से लेके अगस्त तक का जो current affairs है SSC के एग्जाम के लिए, पीटी के एग्जाम के लिए और दिल्ली के एग्जाम के लिए, इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। पहला पार्ट आपका कल रहेगा सुबह सवा दस बजे और ये कहाँ होगा? यहीं यूट्यूब पे इसका क्लास रहेगा। ठीक है, बी होगा इसका अंदर, B B B B Cameroon, Cameroon के साथ में जा रहे हो। अच्छा, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? कैमरून। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। सोच लो आराम से, टेक योर टाइम।
एकांत ने बी बताया है, सब लोग बी बता रहे हैं। क्या हो गया? कैमरून होगा, सोच लो। आंसर क्यों चेंज हो रहा है भाई? आंसर क्यों चेंज हो रहा है ये बताओ, जल्दी बताओ इसका आंसर क्या बनेगा। आधे ने कुछ बताया है, आधे ने कुछ बताया है। अभी कहेंगे बहुत कुटाई होगी, समझ रहे हो, बहुत कुटाई होगी। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Botswana is the right answer. Botswana नाम की जो लोकेशन है वो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि यहाँ पर आपको क्या मिलेगा? कालाहारी डेजर्ट जो है, जो मरुस्थल है, वो देखने को मिलेगा। इसकी लोकेशन कहाँ है? अफ्रीका के अंदर ये आपको मिलता है। और जब भी हम कालाहारी डेजर्ट की बात करेंगे तो वहां पे आपको एक ट्राइब भी मिलती है जिसका नाम क्या है? बुशमैन ट्राइब। क्या नाम है? Bushman tribe. अफ्रीका के अंदर आपको बहुत सारे डेजर्ट्स मिलेंगे। सहारा डेजर्ट है, नामीबिया डेजर्ट है, लीबिया डेजर्ट है, या आप अगर देखो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट कालाहारी डेजर्ट है। तो ये जितने भी डेजर्ट्स आपको मिलेंगे ना, ये सारे के सारे कहाँ मिल रहे हैं? अफ्रीका या साउथ अफ्रीका वाली जो लोकेशन है वहां मिलेगा। अगला बताएं, पेन गोलाखा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर लोकेटेड है? कहाँ पर लोकेटेड है बताएं। कल तुम्हारा पेपर है, I agree, लेकिन क्लास तो सुबह होगा ना, सवा आठ बजे। पेपर नौ बजे से पहले कहाँ होगा? तब तक तो खत्म हो जाएगा क्लास, तब तक तो क्लास खत्म हो जाएगा ना। एक पार्ट कल और एक पार्ट अगले वाले संडे को, बस खत्म, इसी मंथ में खत्म हो जाएगा। ठीक है, चलिए, जय हिंद भाई, जय हिंद। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? सिक्किम के अंदर आपको ये मिलेगा। अगर आपसे पूछा जाता है कि ये बताएं भाई सिक्किम जो है आजकल सुर्खियां क्यों बटोर रहा है, तो सिक्किम सुर्खियां इसलिए बटोर रहा है क्योंकि यहाँ पर क्या बनेगा भाई, यहाँ पे भूटिया जी के नाम पर एक स्टेडियम बनाया जाएगा। फिर मैंने आपको पढ़ाया था कि जो रणजी ट्रॉफी होनी है, रणजी ट्रॉफी के तीन मैचेस जो हैं वो सिक्किम के अंदर कंडक्ट किए जाएंगे। नेक्स्ट वाली उसमें जो नेक्स्ट वाले मैचेस होंगे सिक्किम के अंदर आपको क्या मिलता है, एक तो हो गया Kanchenjunga national park. Kanchenjunga national park जो है वो बायोस्फीयर रिजर्व भी है और यूनेस्को की जो साइट्स हैं उसके अंदर मिक्स की कैटेगरी के अंदर भी इसको रखा गया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर बनेगा सिक्किम। अगले सवाल पे आइए, Which of the city is situated at the bank of Chambal? Chambal नदी के किनारे इसमें से कौन सा शहर है? हम्म, करेक्ट आनंद, बिल्कुल सही। ये स्कीम अभी हाल ही में लॉन्च हुई थी। बताएं। कोटा, कोटा के साथ जा रहे हो, सब लोग कोटा के साथ जा रहे हैं, बहुत बढ़िया। इसका आंसर क्या हो जाएगा? Kota is the correct answer. Kota कहाँ पर है? ये आपको राजस्थान के अंदर मिलेगा। और मैंने अभी आपको कुछ दिन पहले ही पढ़ाया था कि जो ओम बिरला जी हैं उनकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो आपको कहाँ पर मिलेगी? कोटा के अंदर ही आपको इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी मिलती है। ऑलराइट, अगला सवाल बताएं, Rajiv Gandhi combined cycle power plant ये कौन से स्टेट का पावर प्लांट है?
ये कौन से स्टेट का पावर प्लांट है? ध्यान दीजिएगा कि अभी हाल ही में राजीव गांधी जी के नाम से जुड़ा हुआ एक और प्रोजेक्ट आया था जिसके अंदर जो गांव के इलाके हैं वहां पर स्पोर्ट्स का आयोजन किया जाएगा। और ये स्पोर्ट्स कहाँ पे लॉन्च किया गया था? राजस्थान के अंदर इसको लॉन्च किया गया था। अब आपसे कहा जा रहा है कि साइकिल पावर प्लांट कहाँ पे मिलेगा, तो ये आपको मिलेगा केरला के अंदर। कहाँ? केरला के अंदर। केरला में इस प्लांट को लगाया गया है। कुछ याद आ रहा है ये डिस्ट्रिक्ट का नाम देख के? इसका नाम देख के कुछ याद आया? बोट रेस, वेमानंद लेक। अगर नहीं याद आ रहा है तो भैया सुबह current affairs के क्लास में आओ, ठीक है। अगला सवाल बताएं, एक्सिस बैंक का हेडक्वार्टर, एक्सिस बैंक का हेडक्वार्टर बताएं कहाँ मिलेगा? Where is the headquarter of Axis Bank? देखो एक्सिस बैंक जो है इनका एक पेमेंट बैंक भी था, ठीक, और वो इंडिया का क्या हो जाएगा, एक इम्पोर्टेंट बैंक है। और उसके बाद में एयरटेल आया, एयरटेल ने भी अपना पेमेंट बैंक जो है उसको लॉन्च किया, ठीक है। चलिए बताइए, मुंबई, मुंबई इसका आंसर होगा। चलो देख लेते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या, Mumbai is the right answer. ध्यान दीजिएगा कि इसको बनाया कब गया, 1993 में बनाया गया। पहले इसको यूटीआई बैंक के नाम से जाना जाता था। अगर आप अभी भी एक्सिस बैंक का जो आईएफएस कोड होता है अगर आप उसको देखेंगे तो वहां पे यूटीआई लिखा हुआ है, ठीक है। क्या हो जाएगा, यूटीआई वहां पे लिखा है। अगर आपसे बंधन बैंक पूछा जाए, अगर आपसे बंधन बैंक पूछा जाए तो बंधन बैंक कहाँ है, कोलकाता के अंदर आपको मिलेगा। चलिए नेक्स्ट पे आइए, बताइए नेल्सन मंडेला इंटरनेशनल डे किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है? नेल्सन मंडेला इंटरनेशनल डे किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है? अगेन I am repeating कि कल आप लोगों का जो क्लास होगा सवा आठ बजे वो यहीं यूट्यूब पे होगा, तो प्लीज क्लास में समय पर पहुंचिएगा क्योंकि जनवरी टू अप्रैल आपका कल कवर हो जाएगा, अगला वाला पार्ट आपका अगले वाले संडे को एट द सेम टाइम। बताएं, 18 जुलाई, अरे वाह, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, 18 जुलाई इज द राइट आंसर, यानी कि नेल्सन मंडेला डे जो है वो ऑब्जर्व किया जाता है। इंपॉर्टेंट डे है, सबको ये चीज पता होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट पे आइए, यूरोपियन स्पेस एजेंसी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? यूरोपियन स्पेस एजेंसी का हेडक्वार्टर कहाँ पर लोकेटेड है? A long walk to freedom, correct, ये बुक है, ये बुक है, बताएं। देखिए यूरोपियन स्पेस एजेंसी हो गई या फिर रॉस्कॉस्मोस हो गई या फिर जेक्सा हो गया, ये सब क्या है, ये सब के सब स्पेस एजेंसीज हैं। इंडिया की अगर आप बात करेंगे तो इंडिया की क्या हो जाएगी, इंडिया की तो अपनी प्यारी इसरो है। इसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ पे मिलेगा, या आपको पेरिस फ्रांस के अंदर मिलेगा। अगर आपको इसका आंसर नहीं भी पता था तो आप इसको, इसको तो एलिमिनेट कर ही सकते थे, दो ही ऑप्शन बच रहे थे, या तो ये या तो ये। चलें नेक्स्ट पे आए, बताएं मेला खीर भवानी फेस्टिवल, ये एक फेस्टिवल होता है, एक मंदिर है, वहां पर इसका आयोजन किया जाता है। सवाल कौन से स्टेट या यूटी में?
कौन से स्टेट या यूटी में? हम्म जिन भी बच्चों का कल एग्जाम है, ये क्लास आपका सुबह रहेगा सवा दस बजे, पेपर आप लोगों का नौ बजे से पहले नहीं शुरू होगा। बुद्धू बना रहे हो मुझे। और ये क्लास जो है, ये क्लास आपका सवा आठ बजे से शुरू होगा एंड एट फोर्टी फाइव पे खत्म भी हो जाएगा। ऑलराइट, तो टेंशन नॉट। बताएं, Jammu and Kashmir, Jammu and Kashmir, Srinagar is the correct answer. बिल्कुल सही जवाब। इसका आंसर क्या हो जाएगा? जम्मू एंड कश्मीर में ये फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। कश्मीरी पंडितों के द्वारा इस फेस्टिवल का आयोजन किया जाता है। आज सुबह भी मैंने आपको कश्मीर की न्यूज पढ़ाई थी, जहां पे मैंने आपको पढ़ाया था कि कश्मीर के अंदर सबसे पहली जो इलेक्ट्रिक ट्रेन या फिर इलेक्ट्रिक जो पूरा इलेक्ट्रीफाइड वाला आपका ट्रैक होगा वो लॉन्च होने जा रहा है। और ये कब लॉन्च होगा? सेकेंड ऑफ अक्टूबर को लॉन्च किया जाएगा। अगला सवाल, Kotak Mahindra bank headquarter, Kotak Mahindra bank headquarter. अच्छा हाँ, एक चीज और, कुछ बच्चों का सुप्रीम कोर्ट वाला जो पेपर है वो पेपर भी लगा हुआ है। देखो, इस पेपर के लिए भी आपको कोई अनोखा current affairs या कोई अनोखा GK नहीं पढ़ना है, वो एज इट इज आएगा, वो एज इट इज आएगा, उसमें कोई चेंजेस नहीं है। ऑलराइट, कम से कम एक साल का current affairs तो पढ़ के आपको जाना ही जाना पड़ेगा। दूसरा, जो आपका ये पेपर है ना, ये जुडिशरी का पेपर है, तो इसके अंदर आपसे जुडिशरी यानी कि पॉलिटी के सेक्शन से सवाल ज्यादा पूछे जाएंगे एज कंपेयर टू बाकी सब्जेक्ट्स। ठीक है, बाकी पेपर एज इट इज आता है, उसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं लगेगी। हाँ जी, ओके, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Mumbai is the right answer. चलो पुणे के साथ जा रहे थे, चलो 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 गलत हो गया, अगले पे आइए, बताइए। Next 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 question बताइए। भाऊ साहेब बांदोडकर ग्राउंड बताएं, ये कहां पर लोकेटेड है? ये कहां पर लोकेटेड है बताइए, कहां पर ये लोकेटेड है? ऑलराइट, अच्छा सुबह की क्लास में अगर काफी सारे बच्चों का पेपर अटका हुआ है तो आ, कल शाम को करा दें, क्या कहते हो? शाम को क्लास करा दें? बताओ तो जरा एक बार कमेंट बॉक्स के अंदर लिख के बताओ, फिर शाम को क्लास करा दिया जाए, क्या कहते हो?
शाम को करा दिया जाए। बहुत चालू हो गए हो तुम लोग यार, संडे के दिन भी तुम शाम को हमसे काम करवाओगे, हैं? चलेगा? चलो बताते हैं, हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे, शाम तक आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? गोवा के अंदर आपको ये लोकेटेड मिलेगा। ध्यान दीजिएगा कि गोवा की जो कैपिटल है that is Panaji, और वहीं पर आपको इसकी लोकेशन देखने को मिलेगी। अगला सवाल बताइए, कॉमोरोस इसकी करेंसी और कैपिटल क्या है? कॉमोरोस इसकी करेंसी एंड कैपिटल क्या है बताएं, इसकी कैपिटल एंड करेंसी क्या है? इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे बनेगा क्या? मोरिनी एंड फ्रैंक। क्या है? मोरिनी एंड फ्रैंक। वैष्णवी बेटा सिर्फ आपके ही स्क्रीन पे पिक्चर जो है वो क्लियर नहीं आ रहा है, तो आप एक काम करिए यूट्यूब पे देखो बेटा, साइड में वहां पे सेटिंग का ऑप्शन आता है, वहां से जाके सेटिंग करो पहले। ओके चलिए, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर आपको इसकी लोकेशन नजर आ रही होगी। ये आपका जो पार्ट है this is a part of Africa, और अफ्रीका के साथ साथ इसकी जो लोकेशन है वो आपको इंडियन ओशन के अंदर देखने को मिलेगी। इंडियन ओशन का जो सबसे बड़ा सबसे बड़ा जो आइलैंड है वो कौन सा है? That is Madagascar. अगला देखिएगा, in which part of India is the Gudavi bird sanctuary is located? बताएं ये जो बर्ड सेंचुरी है कहां पर लोकेटेड है? ये बर्ड सेंचुरी कहां पर लोकेटेड है? हम्म ये बर्ड सेंचुरी कहां पर लोकेटेड है? कर्नाटका, गुजरात, पंजाब या फिर सिक्किम? देखो एक ऑप्शन यहाँ पे पंजाब है, और ये ध्यान दीजिएगा कि पंजाब के अंदर आपको कोई भी नेशनल पार्क नहीं मिलता, तो यहाँ पे सेंचुरीज हो सकती हैं। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या है? कर्नाटका है। पंजाब का बस पॉइंट याद रखिएगा कि यहाँ कोई भी नेशनल पार्क आपको नहीं मिलेगा, तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो गया? Karnataka is the right answer. अगले सवाल पे आइए, हैफकिन इंस्टीट्यूट कहाँ पर लोकेटेड है? हैफकिन इंस्टीट्यूट कहाँ पर लोकेटेड है? अभी रुक जाओ, अभी अभी रुको बेटा। आजकल ये सेटिंग वेटिंग जो है ना, ये सब भी तभी होती है जब लाइफ में कुछ कर लेते हैं, मतलब यू शुड हैव समथिंग ना, मतलब कोई तुमसे कुछ पूछे और भाई क्या चल रहा है, तो आजकल ये भी नहीं बोल सकते हो फॉग चल रहा है, क्योंकि अब तो उसका भी ऐड आना बंद हो गया है ना, तो थोड़ा सा सोचा करो। हाँ जी, इसका करेक्ट आंसर क्या है? Mumbai is the correct answer. यहाँ पे आपको इसका इंस्टीट्यूट देखने को मिलेगा। ये एक ट्रेनिंग और रिसर्च इंस्टीट्यूट है। ध्यान दीजिएगा कि ये कब डेवलप किया गया, 1899 में इसको डेवलप किया गया था। चलिए नेक्स्ट पे आए, फागली फेस्टिवल कहाँ पर मनाया जाता है? फागली फेस्टिवल कहाँ पर मनाया जाता है? मैम संडे को क्लास ही ऑफ रख देना, संडे को पूरी छुट्टी मना देना। हाँ चलो बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा?
Alright, Himachal Pradesh, Himachal Pradesh, Himachal Pradesh correct है, Himachal Pradesh is the right answer. ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। और अगर आपसे इसी तरीके से पूछा जाए कि फूल देही फेस्टिवल कहाँ होता है, तो वो उत्तराखंड के अंदर आयोजित किया जाता है। अगले सवाल पे आइए, बताइए, कहा जा रहा है धन्वंतरी अवार्ड जो है ये कौन से क्षेत्र में दिया जाता है? धन्वंतरी अवार्ड कौन से क्षेत्र में दिया जाता है? अगर आपसे कहा जाए कि भाई ये धन्वंतरी डे जो है ये कब होगा, तो मैंने आपको ये पढ़ाया था ट्वेंटी थर्ड ऑफ अक्टूबर को इसका आयोजन किया जाएगा। बताएं। साइंस, मेडिकल साइंसेस के फील्ड में दिया जाता है, बिल्कुल सही जवाब है, क्योंकि ये कौन थे भाई? गॉड ऑफ आयुर्वेदा ना, और मैंने आपको पढ़ाया भी था कि ये विष्णु जी के फॉलोवर भी थे, और इन्हीं की जो लाइक एनिवर्सरी जो होती है उसी को हम धन्वंतरी दिवस के रूप में भी क्या करेंगे, सेलिब्रेट करेंगे। अगला सवाल, एबल प्राइज जो है ये कौन से क्षेत्र में दिया जाता है? एबल प्राइज कौन से क्षेत्र में दिया जाता है? ये जो पर्टिकुलर अवार्ड है इसे नोबल भी कहा जाता है उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए। आपको बताना है फील्ड का नाम। अरे वाह, थीम भी बता दी, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। बताएं। Maths, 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 बिल्कुल सही। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Maths is the correct answer. Maths के फील्ड में आपको ये एबल अवार्ड जो है ये देखने को मिलता है। ये जो पर्टिकुलर अवार्ड है ये ध्यान दीजिएगा कि इसकी जो शुरुआत है वो यहाँ पे नॉर्वे के जो मैथमेटिशियन थे उनके नाम पे दिया जाता है, जिनका नाम है नील हेनरिक एबल। क्या नाम है? नील हेनरिक एबल। और इस बार का जो ये अवार्ड दिया गया ये किसको दिया गया? डेनिस पी सोलिवन को ये अवार्ड दिया गया है। अगला सवाल बताइए, फलोदी सोलर पावर प्लांट कहाँ पर लोकेटेड है? कहाँ पर लोकेटेड है? हाँ हाँ, आज विश्वकर्मा पूजा है, मुझे पता है, बिल्कुल पता है। इतने शैतान हो गए हो तुम लोग। कह रहा है कि मैम ये अवार्ड उसी में दिया जाता है जो आपको नहीं आती है। गजब गजब आंसर किया है लड़के ने, है। सुनो, आजकल मुझे मैथ्स आ गई है, तुम्हें क्या पता। चलिए, इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या है? राजस्थान के अंदर आपको इसकी लोकेशन मिलेगी। कहाँ पर? राजस्थान के अंदर। ध्यान दीजिएगा कि मैंने आपको पढ़ाया था कि राजस्थान के अंदर जो अदानी ग्रुप है वो भी एक सोलर प्लांट लगाने वाला है। और इसके अलावा अगर हम लिथियम सेल के प्लांट की बात करें तो वो आंध्र प्रदेश के अंदर स्टैब्लिश किया जा रहा है। चलें नेक्स्ट पे बताएं। हाँ जी, पलजोर स्टेडियम कहाँ पर लोकेटेड है? कहाँ पर लोकेटेड है?
कहाँ पर लोकेटेड? शिलोंग, गैंगटॉक, गुवाहाटी या फिर अगरतला। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गैंगटॉक के अंदर आपको इसकी लोकेशन मिलेगी। गैंगटॉक जो है वो क्या, हाँ वेरी गुड, हेल्थ बिल भी आया था तबस्सुम, करेक्ट है। ये जो गैंगटॉक है ये आपको कहाँ मिलेगा? सिक्किम के अंदर आपको इसकी लोकेशन मिलेगी। और ये ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे ये एक काफी मेजर स्टेडियम है, काफी बड़ा ये स्टेडियम आपको यहाँ पर मिलेगा। अगला सवाल, Where is Central Fuel Research Institute is located? Central Fuel Research Institute, अगर आपसे राइस पूछा जाए तो क्या हो जाएगा? कटक हो जाएगा। वीट पूछा जाए करनाल हो जाएगा। इसी तरीके से आपसे यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है? ये पूछा जा रहा है फ्यूल रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? कोलकाता है? कोलकाता कहाँ है ऑप्शन में? धनबाद, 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 धनबाद। ऑलराइट, इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? इसका आंसर बनेगा यहाँ पे धनबाद, बिल्कुल सही जवाब है। अच्छा देखो यहाँ पे हैदराबाद लिखा हुआ है। मैंने आज आपको एक न्यूज और पढ़ाई थी जिसके ऊपर आ, मैंने कहा था कि जो फॉरेस्ट इंस्टीट्यूट है या फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी जो है वो इंडिया के अंदर सबसे पहली कहाँ पर? हैदराबाद तेलंगाना के अंदर, और वर्ल्ड की तीसरी, और वर्ल्ड की तीसरी, ये आज सुबह ही मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आइए, बताएं राजस्थान कौन सी नदी के किनारे पर लोकेटेड है? कौन सी नदी के किनारे पर लोकेटेड है? कल स्वीट्स बनाना, अच्छा देखिए तुम लोग तो जानते ही हो, मुझे तो देखो मीठा अच्छा लगता है, अपने को कोई फर्क नहीं पड़ता है ना। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बिना मीठा खाए भी फूलते चले जाते हैं। There are some people like that also. हाँ चलिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Godavari is the right answer. Godavari नदी के आपको किनारे पर मिलेगा। अगर आपसे नासिक पूछा जाए, अगर नासिक पूछा जाए तो ये भी आपको गोदावरी के किनारे पे ही मिलेगा। अगर आप गोदावरी की बात करोगे तो इसका जो ओरिजिन होता है वो त्रिंबक के पठार से होता है। हाँ करेक्ट है, त्रिंबक के पठार से होता है। और ये जो जगह है ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे आपको टोबैको का जो सेंटर है वो देखने को मिलेगा। अगला, doctor Baba Saheb international airport कहाँ पर है? कहाँ पर है? जो भी बच्चे क्लास में बाद में आ रहे हैं, अगेन I am saying कि टेलीग्राम जरूर से शाम को चेक कर लीजिएगा। आपका ये छह महीने का जो current affairs है या सात महीने का जो current affairs है उसको दो पार्ट में हम यूट्यूब पे कराएंगे। समय आज शाम को ही आपको पता चल जाएगा। बताएं। हाँ, Nagpur is the right answer. क्या हो जाएगा? Nagpur is the correct answer, बिल्कुल सही जवाब। देखो नागपुर जो है ना वो वैसे भी इंपॉर्टेंट है, किसके लिए? ऑरेंजेस के लिए। किसके लिए? ऑरेंजेस के लिए। लेकिन ऑरेंजेस के लिए जो इंटरनेशनल लेवल पर फेस्टिवल होता है वो नागपुर में नहीं बल्कि मणिपुर के अंदर क्या किया जाता है? कंडक्ट किया जाता है। अगला सवाल बताइएगा, Simhadri super thermal power plant कहाँ पर है? सिम्हाद्री कहाँ पर लोकेटेड है?
अच्छा, कहाँ पर लोकेटेड है बताइए? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आंध्र प्रदेश के अंदर आपको इसकी लोकेशन मिलेगी। अगले पे आइए, अगला बताइएगा धुलेरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है? धुलेरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है? हाँ हाँ हाँ, किसी ने एक पॉइंट बोला है अंबेडकर जी का statue at India Gate. No no no, गलत है बेटा, सुभाष चंद्र बोस जी का स्टैचू है वो। अंबेडकर जी का जो स्टैचू है जिसे हम स्टैचू ऑफ नॉलेज कह रहे हैं वो महाराष्ट्र के अंदर लगा है। इस पे कंफ्यूज मत हुआ करो, वो महाराष्ट्र के अंदर है और जो इंडिया गेट के पास में है वो सुभाष चंद्र बोस जी का स्टैचू है। ठीक है, चलिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Gujarat is the right answer. ठीक, तो यहाँ पे मैंने आपको ये सारे क्वेश्चंस करा दिए। अब आपसे मुलाकात करेंगे हम कितने बजे? चार बजे एक आपका अच्छा सा कोई बर्निंग इशू आएगा और शाम को आठ बजे भी आपका आज कोई बर्निंग इशू आएगा। फिर आपसे सीधे सुबह सात बजे मुलाकात करेंगे। But don't miss Telegram, Telegram जरूर से चेक कर लीजिएगा शाम को, क्योंकि आपको क्लास का जो समय है वो हम मेंशन कर देंगे। इसके अलावा जो भी बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक पेड बैचेस को ज्वाइन नहीं किया है एंड they are planning, है ना, कि अभी सोच रहे हैं, तो भाई समय पर ज्वाइन कर लीजिएगा। इक्कीस तारीख से नया वाला जो बैच है वो लॉन्च होने जा रहा है, जिसके अंदर आपको जितने भी एजुकेटर्स हैं अनअकैडमी पे आप सबके क्लासेस कर पाओगे। और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि फिफ्टीन से आपके ये बैचेस स्टार्ट हो जाएंगे और इक्कीस से हम पढ़ाना शुरू भी कर देंगे। Alright, and the code is KRATI ten. Code क्या है? KRATI10 यहाँ पर कोड है, जिसके साथ आप ज्वाइन करेंगे तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। आइकॉनिक Subscription भी है, आप चाहें तो ईएमआई के फॉर्म में भी अपना जो पेमेंट है उसको कर सकते हैं। ऑलराइट, और हाँ ध्यान दीजिएगा कि इसकी जो पीडीएफ है वो भी मैं आपको टेलीग्राम पे ही शेयर कर रही हूँ, आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हो। Report in is also available. चलो तो टिल then खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, keep learning, keep revising, bye bye and take care guys.